हेलो नमस्कार सभी, कैसे हो आप सभी? I hope सब ठीक होंगे। अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। जैसे कि पिछली क्लासों के अंदर हमने चार पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक को जो सीईटी मेंस एग्जाम के अंदर Computer आपका आएगा उनसे रिलेटेड कवर किया। आज हम एम एस एक्सेल का पार्ट नंबर वन को कंप्लीट करेंगे। अगर आप भी चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए डायरेक्ट क्लास को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखो, एम एस एक्सेल 2003 के अंदर कितनी पंक्तियां और रो होती हैं, यानी कि कितने रो और कॉलम होंगे। एम एस एक्सेल 2003 की बात हुई है तो पंक्तियां यानी कि रो की बात करें तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस और कॉलम हो जाएंगे दो सौ छप्पन एम एस एक्सेल 2003 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2007 के अंदर पूछ लिया कितनी रो और कितने कॉलम होते हैं, तो इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और कॉलम की अगर बात करें तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसके अंदर दे दिया वर्क बुक के अंदर डिफ़ॉल्ट कितनी वर्कशीट होती हैं, how many worksheet are there by default in the work book B. Correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, थ्री होती हैं। बाकी इसकी आप कंप्लीट PDF के लिए Crack exam purvi एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। जो एचएससी के द्वारा सिलेबस दिया गया सेम सिलेबस पर आधारित जो आपके Cet Mains एग्जाम के अंदर चौंसठ ग्रुप और चार सौ एक कैटेगरी हैं उन सभी के लिए Computer बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। दस क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे। जो एचएससी का नया एग्जाम पैटर्न दिया गया सेम उसी पैटर्न पर आधारित ये प्रैक्टिस सेट होंगे जो आपके बाइलैंग्वेज होंगे। इनके साथ आपको दो हज़ार पंद्रह से रिलेटेड और दो हज़ार तेईस तक एचएससी के द्वारा जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी कवर कर रखा है। और जो एचएससी के द्वारा जो मेन मेन टॉपिक दिए गए हैं जैसे कि Computer टर्मिनोलॉजी हो गया, फंडामेंटल हो गया, वर्ड सॉफ्टवेयर हो गया, एक्सेल सॉफ्टवेयर को हम इस क्लास के अंदर कवर कर रहे हैं। सभी टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से मोस्ट एक्सेप्टेड क्वेश्चन वहां पर कवर करवा रखा है। और साथ के अंदर आपको एक ऐसी PDF देखने को मिल जाएगी जो आपके एग्जाम के अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर कर लेगी। अगर आप इनको अच्छे तरीके से रीड करते हो तो आपके एग्जाम के अंदर दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो सात से आठ क्वेश्चन आपके डायरेक्ट यहीं से ही देखने को मिल जाएंगे भी। एप्लीकेशन का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। लास्ट ऑफर पंद्रह जून तक चला हुआ है। ओनली नाइन्टी नाइन रुपये के अंदर आप इनको परचेज कर सकते हो अगर आप हरियाणा Cet Mains एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। ग्रुप चाहे आपका कोई भी हो, चौंसठ ग्रुप के लिए कंपलसरी है। एप्लीकेशन का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, एक बार जरूर चेकआउट करें। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, वर्कबुक के अंदर अधिकतम कितनी सीटें इंसर्ट की जा सकती है। What is the maximum number of worksheet that can be inserted in a workbook. तो ये डिपेंड होता है Computer की मेमोरी के ऊपर। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनकी PDF के लिए आप Crack Exam Purvi एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम पार्ट टू को कवर करेंगे। आज की क्लास के अंदर पार्ट वन को कंप्लीट करवाया जा रहा है। नेक्स्ट अभी हमारे पास पंक्तियां और कॉलम से मिलकर, यानी कि वर्कशीट है पंक्तियां और रो से मिलकर ही बनी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंक्तियाँ और कॉलम के इंटरसेक्शन को क्या कहेंगे? What is the intersection of row and column? तो सेल बोला जाता है अभी। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कई वर्कशीटें होती हैं मिलकर बन एक वर्कबुक बनाती है। कई वर्कशीटें मिलकर क्या बनाएगी? एक वर्कबुक भी। और जो वर्कशीट पंक्ति संख्या एक और कॉलम ए से शुरू होती हैं वो होती हैं A one. Option number A हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, खालिस्तान एक प्राथमिक दस्तावेज है जो डाटा को स्टोर करने और कार्य करने के लिए उपयोग किया जाता है। और ये जो पंक्तियां और कॉलम के रूप में सेल व्यवस्थित होते हैं उनको क्या बोलेंगे? स्प्रेड शीट या वर्कशीट बोल सकते हो या फिर स्प्रेड शीट भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, सेल के अंदर अधिकतम कितने वर्ण हो सकते हैं भी? What is the maximum number of character that can be cell? Correct answer हो जाएगा अभी बत्तीस हज़ार सात सौ सतासठ। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number eleven, M Excel में किसी हेडर या फिर फुटर के अंदर कितने करेक्टर इंसर्ट कर सकते हैं? यानी कि हेडर होता है वो ऊपर होता है और फुटर होता है वो नीचे होता है। यानी कि एम एस एक्सेल के अंदर कितने करेक्टर इंसर्ट कर सकते हैं? टू फाइव फाइव, दो सौ पिचपन B, two hundred fifty five. Cell के अंदर अधिकतम कितनी पंक्तियां फीड की जा सकती है? What is the maximum number of line that can be feed of in cell के अंदर दो सौ तिरपन बी। नेक्स्ट है हमारे पास थर्टीन, प्रोटेक्शन से संबंधित प्रोटेक्ट सीट या फिर protect workbook M S Excel के किस टैब के अंदर मौजूद होते हैं? प्रोटेक्शन से संबंधित प्रोटेक्ट सीट या protect workbook M S Excel के अंदर किस टैब के अंदर होते हैं? रिव्यू बी। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, एम एस एक्सेल के अंदर कौन सी कीबोर्ड होती है शॉर्टकट के उपयोग चार्ट बनाने के लिए किया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अभी option number B F eleven के द्वारा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक स्प्रेडशीट के साथ मिलकर बनी होती है। एक स्प्रेडशीट पंक्तियां और कॉलम दोनों से भी, ऑप्शन नंबर सी यानी कि रो एंड कॉलम दोनों के द्वारा। वर्कशीट के अंदर जो एक्टिव सेल होते हैं किस प्रकार डिस्प्ले होते हैं? वर्कशीट के अंदर एक्टिव सेल होते हैं किस प्रकार डिस्प्ले होते हैं? डार्क विस्तृत बॉर्डर के अनुसार। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा भी। निम्नलिखित में से बताना है भी कौन सा ढंग सेल के कंटेंट में परिवर्तन के लिए सही है। कौन सा ढंग सेल के कंटेंट के अंदर परिवर्तन के लिए सही है? Which of the following is the Correct way to change the content of a cell, तो इसके अंदर सारे ही राइट आंसर हो जाएंगे। सेल पर डबल क्लिक करना, फॉर्मूला बार पर क्लिक करना, एफ टू की को प्रेस करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 वर्कशीट के अंदर टाइप किए गए कंटेंट को स्वीकार करने के उपयोगकर्ता किस की का उपयोग करते हैं? Which key is used by the user to accept the type content in the worksheet? Enter का उपयोग किया जाता है। वर्कशीट के अंदर सेल्स को खालिस्तान के द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है। Cell in a worksheet are specified by, right answer हो जाएगा इसके अंदर दोनों ही करेक्ट हो जाएंगे, रो हो कॉलम। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेल एड्रेस होता क्या है अभी? What are cell address? तो सेल एड्रेस एक वर्ण और एक संख्या का एक संयोजन जो कॉलमों और पंक्तियों को निर्दिष्ट करता है। सेल एड्रेस वर्कशीट खालिस्तान के अंदर डिस्प्ले होते हैं, नेम बॉक्स के अंदर भी cell address worksheet name box में डिस्प्ले होते हैं। Question number twenty two B, cell reference क्या है? सेल रेफरेंस की अगर बात करें तो वर्कशीट में सेल की रेंज को संबंधित करता है। इसे एक फॉर्मूला में उपयोग किया जाता है और जिसका वास्तविक मान या फिर डाटा प्राप्त होता है। दोनों ही इसके अंदर राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्कशीट के अंदर सेल रेफरेंस डिफॉल्ट के द्वारा होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा हमारा रिलेटिव रेफरेंस भी, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। वर्कशीट के अंदर जो सेल रेफरेंस किस प्रकार के होते हैं, तो रिलेटिव भी होते हैं, एब्सोल्यूट भी होते हैं और मिक्सड भी होते हैं। सारे ही आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा। अभी एक्सेल में किस फार्मूला या फंक्शन की के द्वारा कॉलम का डाटा पंक्ति में, पंक्ति का डाटा होता है कॉलम के अंदर परिवर्तित किया जाता है, यानी कि एक दूसरे से हम बोल सकते हैं ट्रांसपोज भी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी इनकी pdf के लिए आप Crack Exam Purvi एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप हरियाणा CET GROUP D की तैयारी कर रहे हो तो Haryana CET test series YouTube channel पर सीटी एग्जाम से रिलेटेड practice Paper करवाए जाते हैं। 5 practice Paper हमने कवर कर लिए। आज की क्लास के प्रैक्टिस सेट नंबर 6 करेंगे और इसका पार्ट की अगर बात करें वो भी आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जल्दी कवर करवा दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी का दिन शुभ हो।